नमस्कार बच्चों, आज हम पढ़ेंगे हिंदी व्याकरण पाठ चार, लिंग। बच्चों, लिंग किसे कहते हैं? शब्द के जिस रूप से पुरुष या स्त्री जाति का बोध हो, उसे लिंग कहते हैं। अर्थात जो शब्द हमें पुरुष और स्त्री जाति में अंतर समझाता है, उसे लिंग कहते हैं। लिंग के भेद। लिंग दो प्रकार के होते हैं, स्त्रीलिंग, पुल्लिंग। पुल्लिंग पुरुष जाति का बोध कराने वाले शब्द पुल्लिंग कहलाते हैं, जैसे मोर, चूहा, हाथी, लड़का इत्यादि। स्त्रीलिंग स्त्री जाति का बोध करवाने वाले शब्द स्त्रीलिंग कहलाते हैं, जैसे मालिन, दादी, शेरनी, लड़की इत्यादि। कुछ शब्दों के पुल्लिंग एवं स्त्रीलिंग रूप होते हैं, जो कि इस प्रकार से हैं। पुल्लिंग लड़का, स्त्रीलिंग लड़की। पुल्लिंग पिता, स्त्रीलिंग माता। ग्वाला, ग्वालिन, पड़ोसी, पड़ोसिन, देव, देवी, बालक, बालिका, दादा, दादी, युवक, युवती, श्रीमान, श्रीमती, विद्वान, विदुषी, पाठक, पाठिका, छात्र, छात्रा इत्यादि। लिंग की पहचान। बच्चों, कुछ शब्द कुछ शब्द सदैव पुल्लिंग होते हैं, अर्थात उनका कोई भी स्त्रीलिंग रूप नहीं होता है, जैसे समूहवाचक शब्द दल, समूह, झुंड आदि। प्राणीवाचक संज्ञा शब्द शेर, भालू, चीता, खरगोश आदि। पेड़ों के नाम आम, जामुन, पीपल, अशोक आदि। देशों के नाम चीन, जापान, भारत आदि। इसमें क्या है, जो श्रीलंका देश का नाम है ना, श्रीलंका शब्द जो है वो स्त्रीलिंग है, वो पुल्लिंग नहीं है। हिंदी के महीनों एवं दिनों के नाम श्रावण, कार्तिक, रविवार, बुधवार आदि। इनके अलावा बच्चों धातुओं के नाम लोहा, पीतल, सोना, हीरा आदि। इसमें जो चांदी धातु है वो स्त्रीलिंग है, वह पुल्लिंग नहीं है। ग्रहों के नाम शनि, सूर्य, बुध, बृहस्पति आदि। ये सारे पुल्लिंग हैं, इनके कोई स्त्रीलिंग नहीं होते हैं, जिसमें से जो हमारा ग्रह है पृथ्वी, वह स्त्रीलिंग है। बच्चों, कुछ शब्द जो है वह सदैव स्त्रीलिंग होते हैं, इनके कोई पुल्लिंग नहीं होते, जैसे नदियों और झीलों के नाम गंगा, यमुना, गंडक, सोन आदि। तिथियों के नाम अमावस्या, पूर्णिमा, द्वितीय, नवमी आदि। खेलों के नाम टेनिस, क्रिकेट, कबड्डी आदि। बोली और भाषा के नाम पंजाबी, बंगाली, तमिल, तेलुगु, जर्मन आदि। ये वह शब्द हैं जो सदैव स्त्रीलिंग रहते हैं, इनके पुल्लिंग शब्द नहीं होते हैं। अब हम पढ़ेंगे कि लिंग की पहचान क्रिया शब्दों से भी होती है। क्रिया अर्थात जो भी कार्य हमारे द्वारा किया जाता है उसे क्रिया कहते हैं।
जैसे आम मीठा होता है, नदी बह रही है, आम मीठा होता है, आम एक फल का नाम है, पर यह पुल्लिंग है। और नदी नदी स्त्रीलिंग होती है तो आम पुल्लिंग है क्योंकि इसके साथ मीठा होता है, क्रिया का प्रयोग हुआ है। और नदी स्त्रीलिंग है क्योंकि इसके साथ बह रही है, क्रिया का प्रयोग हुआ है। स्टूडेंट्स, कुछ शब्द स्त्री व पुरुष दोनों के लिए समान रूप से प्रयोग किए जाते हैं। उसमें स्त्री, स्त्रीलिंग और पुल्लिंग का कोई भेद नहीं होता है। जैसे वकील, प्रोफेसर, सभापति, मंत्री, सचिव, इंजीनियर, डॉक्टर आदि। ये वह शब्द हैं जो स्त्री भी हो सकते हैं और पुरुष भी हो सकते हैं। बच्चों, ये पाठ यहीं समाप्त होता है। धन्यवाद।